Hello everyone, welcome to TRADING PLUS. So आपको पता होगा कि इस वीक में हम कोई भी पोजिशनल ट्रेड नहीं कर रहे हैं। उसका सिर्फ एक सिंपल सा रीज़न है क्योंकि इस वीक में बहुत सारे बिग इवेंट्स हैं। अभी कुछ दिन पहले आपका यूएस इन्फ्लेशन डेटा था, अभी आज वेंसडे को यूएस फेड मीटिंग है। तो इस बिग इवेंट्स की वजह से हमने कोई भी ओवरनाइट की पोजीशन कैरी नहीं की हुई है। एक दो पोजीशन हमारी मंथली ट्रेड में चल रही है जो मैंने मेंटरशिप में शेयर किया हुआ था, उसको हम लोग कुछ मैनेज किया हुआ है आ, अपने कुछ हेजेस को बाय करके, एक्स्ट्रा हेजेस को बाय करके, सो that कि हमें ओवरनाइट का जो भी रिस्क है वो हम लोग अपने ओवरनाइट के रिस्क को मिटिगेट कर सकें, राइट। तो आज की वीडियो में हम लोग क्या सीखेंगे, देखिए आज की वीडियो में मैं आपके साथ दो चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा। एक तो जो आपको पता होगा कि हम मेंटरशिप में live trading करते हैं वेंसडे के दिन और थर्सडे के दिन। तो वेंसडे के दिन, आज के दिन हमने जो ट्रेड किया है उसकी पूरी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा, उसमें हमें क्या प्रॉफिट एंड लॉस हुआ है उसकी पूरी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा। इसके अलावा हम मार्केट का डेटा देखेंगे, एक ओवरऑल व्यू अपना हम बनाने की कोशिश करेंगे कि कल के दिन मार्केट में क्या हो सकता है, क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और हमें किस तरह से ट्रेड करना चाहिए, राइट। और मैं आपको एक चीज़ और सजेस्ट करूंगा, देखिए यूट्यूब पे मैंने दो स्ट्रैटेजीज डाली हुई हैं एक्सपायरी डे TRADING STRATEGY के नाम से। अगर आपने नहीं देखा है तो पहले उनको देख लीजिए। और मैं आपको एक सिंपली बताना चाहता हूँ कि इन दोनों स्ट्रैटेजी में से आपको कौन सी स्ट्रैटेजी कब यूज़ करनी चाहिए। तो देखिए सिंपल सा मैं आपको समझाऊँ कि अगर विक्स लो है, मतलब आपको प्रीमियम कम मिल रहे हैं एट द मनी पे, तो सिंपली आप जो कैलेंडर स्प्रेड स्ट्रैटेजी मैंने शेयर की हुई है अराउंड छः से सात महीने पहले एक स्ट्रैटेजी शेयर की हुआ है, उसको आप यूज़ करिए। और अगर विक्स हाई है, आपको अच्छा प्रीमियम मिल रहा है एट द मनी पे, तो आप स्ट्रैडल टू स्ट्रैंगल वाली जो स्ट्रैटेजी है मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है उसको यूज़ करिए, राइट। तो दोनों स्ट्रैटेजी को अगर आप कॉम्बिनेशन में करके यूज़ करेंगे कि जब आपको कम प्रीमियम मिल रहा है तो आप वो स्ट्रैटेजी यूज़ करेंगे, जब आपको ज़्यादा प्रीमियम मिल रहा है तो आप ये स्ट्रैटेजी यूज़ करेंगे, तो ओवरऑल आपको एक बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा सिर्फ इस एक स्ट्रैटेजी से, राइट। तो अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और समझते हैं सारी चीज़ें। चलिए तो हम लोग अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ गए। तो सबसे पहले मैं आपको एक ट्रेड दिखा देता हूँ। ये ट्रेड एक्चुअली हमने आज लिया था, मेंटरशिप में लाइव ट्रेड लिया था। ये ट्रेड मैंने अराउंड थर्टी लॉट्स में किया हुआ था और इस ट्रेड में हमने कोई भी एक्चुअली एडजस्टमेंट नहीं किया था। सिंपली हमने ये ट्रेड अराउंड टेन ओ क्लॉक किया था और जस्ट because कि आज बैंक निफ्टी कम्प्लीटली साइडवेज था, लेट मी शो you, क्योंकि ये ट्रेड हमने बैंक निफ्टी में किया है तो मैं आपको बैंक निफ्टी का ट्रेड दिखा देता हूँ, चार्ट दिखा देता हूँ, सॉरी। आप यहाँ पे देखिए आज बैंक निफ्टी कम्प्लीटली साइडवेज था, एक मोमेंट आई थी अराउंड, आप यहाँ पे देखिए तो ये एक मोमेंट आपको देखने को मिलेगी, बट ये मोमेंट इतनी बड़ी मोमेंट नहीं थी कि हमें कोई भी एडजस्टमेंट करना पड़े किसी भी एक तरफ में। तो हमें आज के दिन में कोई भी एडजस्टमेंट नहीं करना पड़ा और अराउंड ढाई बजे टू थर्टी पे हमने अपना ये ट्रेड क्लोज कर दिया और इसमें ट्वेंटी एट थाउजेंड समथिंग का प्रॉफिट हुआ हमें। और इसमें हमारा ब्रोकरेज और अदर चार्जेस कोई बहुत ज़्यादा नहीं गए होंगे क्योंकि हमने कोई भी एडजस्टमेंट नहीं किया। We just enter in the trade around ten o'clock in the morning and we just close our trade around two thirty in afternoon, right.
सो, सिर्फ यही एक ट्रेड हमने किया। अब इसमें कुछ एक्सप्लेन नहीं कर सकता मैं क्योंकि कोई भी एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, तो कुछ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत भी नहीं है। हमने सिर्फ एक स्ट्रैडल बनाया और उसमें कोई भी एडजस्टमेंट नहीं किया, राइट। अब मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ। अभी आप देखिए मार्केट में ये जो एक गैप डाउन खुला था ऑन थर्टीन जून को, मार्केट में जो मंडे को गैप डाउन खुला था, अभी मार्केट उसी रेंज के अंदर है, राइट। ये एक बड़ी सी रेंज हमारे पास बन गई और मार्केट इसी रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है। और ये जो हमारे पास गैप अप है, मतलब ये जो गैप है ये बहुत बड़ा गैप है, तो मार्केट को ऊपर की तरफ जाने के लिए अभी बहुत बड़ा गैप फिल करना है, मार्केट को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी ऊपर की तरफ जाने के लिए। एट द सेम टाइम मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ, जो हमारा एक्चुअल लो है वो लास्ट लो ये थर्टीन मई को बना था, वो ये है। तो हमारे पास जो रेंज बचती है बैंक निफ्टी के लिए वो ये रेंज बचती है, नीचे की तरफ थर्टी थ्री थाउजेंड और ऊपर की तरफ तो हमारे पास ये रेंज है thirty four thousand five hundred something, right. तो सबसे पहला रेजिस्टेंस तो हमारे ऊपर के लिए यही वाला रेजिस्टेंस है जहाँ से मार्केट गैप डाउन खुला था और उसके बाद through out the day market में डाउनफॉल ही रहा। तो ये सबसे पहला रेजिस्टेंस है हमारे लिए थर्टी थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड का, और सपोर्ट हमारे लिए थर्टी थ्री थाउजेंड का है as per the chart, right. इसके बाद हम लोग निफ्टी भी देख लेते हैं। अब अगर आप निफ्टी का चार्ट देखें तो निफ्टी अपने यहाँ पे मैं इसको थोड़ा और श्रिंक कर देता हूँ, तो आप यहाँ पे देखेंगे कि निफ्टी अपने मार्च मंथ में जो लो बनाया था उसी लो पे आज क्लोज हुआ है और निफ्टी बिल्कुल भी रिकवर नहीं कर पा रहा है। जो मंडे का लो था उससे नीचे का लो ट्यूसडे को बनाया, ट्यूसडे से भी नीचे का लो आज वेंसडे को बनाया, राइट। तो निफ्टी रिकवर नहीं कर पा रहा है। तो निफ्टी के लिए फ़िलहाल जो हमारे लिए रेजिस्टेंस बन चुका है ऊपर की तरफ वो मैं आपको बता देता हूँ। तो 15,880 हमारा ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस है। पहला सपोर्ट तो हमारा जहाँ पे निफ्टी आज क्लोज हुआ है वही है, पहला लेवल तो हमारा जहाँ जिस लेवल पे निफ्टी क्लोज हुआ है 15,680, राइट। तो पहला सपोर्ट तो हमारे लिए निफ्टी के लिए यही है। और अगर निफ्टी इस लेवल को ब्रेक करता है तो मैं लॉन्ग टाइम फ्रेम में वन डे के कैंडल में आपको दिखाता हूँ। अगर निफ्टी इस लेवल को ब्रेक करता है, क्योंकि मैं आपको बता दूं, मैं आपको बता दूं कि यूएस फेड की मीटिंग है आज के दिन, आज रात में, तो अगर ये लेवल निफ्टी तोड़ता है तो फिर हमारे लिए स्ट्रेट अवे नेक्स्ट सपोर्ट होगा वो सिर्फ 15,000 का ही होगा। 15,400 पहला हमारा सपोर्ट है। उसके बाद जो आप यहाँ पे देखिए, क्योंकि मार्केट ने जो रैली ली थी यहाँ पे, अगर आप पिछले एक साल से मार्केट में और ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक टू मंथ्स का कंसोलिडेट पीरियड था यहाँ पे मार्केट के लिए। तो यहाँ पे जो लो है हमारा वो 15,400 का है, तो ये लो भी निफ्टी टच कर सकता है, राइट।
तो अब हम अगर निफ्टी की सपोर्ट की बात करें तो निफ्टी के लिए जो सपोर्ट है वो 15,400 है और रेजिस्टेंस की बात करें तो 15,900 है, 15,880 to be very precise, but उसको अगर आप नाइन, 15,900 भी मान सकते हैं। तो हमारे लिए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ये लेवल पर बन रहा है। अब एक्सपायरी कहाँ पे होगी वो हम लोग समझ लेते हैं, राइट, क्योंकि कल एक्सपायरी की डे है तो निफ्टी की एक्सपायरी कहाँ हो सकती है पहले हम लोग वो समझ लेते हैं। तो आप यहाँ पे देखिए तो निफ्टी इस समय 15,700 पे, call and put writers, actually put writers थोड़े ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बट स्टिल यहाँ पे अगर मैं आपसे बताऊँ तो डेटा का इस समय कोई भी वैल्यू नहीं है। डेटा इस समय हर दिन फेल हो जा रहा है, जिस भी तरफ मार्केट आ रहा है उस तरफ डेटा कंटिन्यूसली चेंज हो रहा है, राइट। तो फिर भी अगर हम एक अपना एनालिसिस करने की कोशिश करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 15,700 को आप सपोर्ट नहीं मान सकते हैं। एक्चुअल जो सपोर्ट है वो 15,500 पे है, जहाँ पे पुट राइटर्स ने अपनी पोजीशन बना रखी है कल के लिए। और प्रीमियम भी अगर आप देखें तो काफ़ी अच्छा प्रीमियम है, ऑलमोस्ट 50 पॉइंट्स का प्रीमियम है, 200 पॉइंट दूर पे 50 पॉइंट्स का प्रीमियम है। तो पुट राइटर्स को यहाँ पर भी ठीक ठाक प्रीमियम मिल रहा है। और अगर ऊपर की तरफ कॉल राइटर्स की बात करें तो कॉल राइटर्स के लिए पहला रेजिस्टेंस ऑफ 15,800 ही है। और, और अगर आज फेड में कुछ अच्छी न्यूज़ नहीं आती है, फेड मीटिंग में कुछ अच्छी न्यूज़ नहीं आती है, तो ये जो अगर कल के केस में अगर गैप अप होता भी है तो मार्केट में एक सेल ऑफ आ जाएगा। तो अगर कल आप ऑप्शन सेल करने का सोच रहे हैं कॉल साइड में, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी जब भी मार्केट ऊपर की तरफ ट्रेंड करे और 15,900 के आसपास आपको दिखे तो उस समय आप कॉल ऑप्शन सेल कर सकते हैं 15,900 का, राइट। और नीचे की तरफ तो मैं आपको बताऊं तो 15,500 ही है, बट मैं कल आपको पुट सेल करने का सजेशन नहीं दूंगा, क्योंकि अगर कोई डाउनफॉल आता है तो कल का डाउनफॉल सारे सपोर्ट को तोड़ देगा और 15,400, 500 पे बहुत ईजिली निफ्टी जा सकता है। तो डाउन साइड में हमारे लिए 300-400 पॉइंट का रिस्क है। ऊपर की तरफ हमारे लिए काफ़ी सेफ है कि अगर निफ्टी 15,900 पे आता है तो हम एक कॉल ऑप्शन सेल कर सकते हैं, क्योंकि 50,900 निफ्टी के लिए एक रेजिस्टेंस लेवल है, राइट। अब हम लोग बैंक निफ्टी की भी डिस्कस कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देखिए बैंक निफ्टी के लिए पहला सपोर्ट तो 33,000 है। आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे ह्यूज पुट राइटिंग दिखेगी और यहाँ पे आप देखेंगे तो कॉल राइटर्स के कंपैरिजन में काफ़ी कम है। बट जैसा कि मैंने कहा कि एक भी न्यूज़ आ, कल बैंक निफ्टी के लिए 33,000 को भी ब्रेक कर सकती है। ऊपर की तरफ हमारे लिए कोई बहुत ज़्यादा होप नहीं है। जब भी आपको बैंक निफ्टी 33,500 के आसपास दिखे आप सिंपली अपना कॉल ऑप्शन को सेल कर सकते हैं। अगर गैप अप ओपन होता है और मार्केट ऊपर की तरफ सस्टेन करता है तो उस केस में आप कोई भी कॉल ऑप्शन नेकेड सेल मत करिएगा, या कर भी रहे हैं तो स्टॉप लॉस के साथ करिएगा। बट सिंपली अगर मार्केट में गैप डाउन खुलता है और उसके बाद मार्केट रिकवर करता है और 33,500 के आसपास अगर आपको दिखता है तो भी आप चाहें तो 33,500 के कॉल ऑप्शन को सेल कर सकते हैं, राइट।
तो अब हम मैक्स पेन देख लेते हैं। सो आप यहाँ पे देखें निफ्टी का मैक्स पेन अगर मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पे मार्केट को call writers and put writers को सबसे ज़्यादा प्रॉफिट तब होगा जब मार्केट 15,800 के आसपास एक्सपायर होगा। और मैं अगर निफ्टी की बात करूँ, बैंक निफ्टी की बात करूँ तो मार्केट 33,500 के आसपास एक्सपायर होगा। फिलहाल तो मार्केट 33,500 से नीचे है और निफ्टी में 15,800 से ऊपर नीचे है। तो इन केस कल आपको कभी भी एक कोई रिवर्सल या रिकवरी मार्केट में दिखती है और मार्केट 15,900 के 800 के आसपास भी आपको आता है तो आप बिल्कुल आराम से कॉल ऑप्शन सेल कर सकते हैं। और बैंक निफ्टी में 33,500 के आसपास अगर आपको मार्केट दिखता है तो आप स्टॉप लॉस के साथ, मतलब एक टाइट स्टॉप लॉस के साथ आप कॉल ऑप्शन भी सेल कर सकते हैं। यही स्ट्रैटेजी कल हमारी रहने वाली है। इसके अलावा कुछ एडजस्टमेंट भी हम करेंगे तो उसकी सारी डिटेल्स कल जब मैं वीडियो बनाऊंगा, कल जब एक्सपायरी डे हमारा ओवर हो जाएगा तो मैं आपके साथ पूरा शेयर करूंगा कि इस वीक में हमने क्या-क्या ट्रेड किया हुआ है और क्या-क्या हमारा प्रॉफिट एंड लॉस रहा है। और जून मंथ में अब तक थ्री वीक्स हो चुके हैं, तो इस पूरे थ्री वीक्स में अब तक हमारा क्या प्रॉफिट एंड लॉस बचा है, बना है, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूंगा, राइट। तो कल हमारा थर्ड वीक है, इसके बाद हमारा जून मंथ में टू वीक्स और बचा हुआ है। आ, जैसा कि मैंने एक्सपेक्ट किया था कि जून मंथ में जो हमारा टारगेट होता है कि पर वीक टू परसेंट के आसपास का रिटर्न, वो अभी फ़िलहाल अचीव नहीं हुआ है। मतलब एटलीस्ट फाइव परसेंट रिटर्न मैं मंथली का टारगेट करता हूँ, फिलहाल तो वो अचीव नहीं हुआ है। बट इस वीक में हमने कोई आयरन फ्लाई का ट्रेड भी नहीं किया है, तो उसकी वजह से भी अभी हमारा कोई प्रॉफिट नहीं बना है। जस्ट because कि मैं रिस्क को थोड़ा अवॉइड करना चाहता था। आ, मार्केट में इस समय काफ़ी न्यूज़ थी, इस वीक में काफ़ी न्यूज़ थी, तो मैं कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहता था, इसलिए आयरन फ्लाई का ट्रेड नहीं बनाया इस वीक में। तो नेक्स्ट वीक से आपको फ्राइडे को फिर से आयरन फ्लाई का ट्रेड मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और इसके अलावा एक दो स्ट्रैटेजीज पे मैं और भी काम कर रहा हूँ, तो उस स्ट्रैटेजी में कैसे आपको काम करना है वो सारी चीज़ें भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, राइट। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, बाकी की सारी चीज़ें हम लोग कल डिस्कस करेंगे। I hope कि वीडियो आपको अच्छे से समझ में आई होगी। कुछ भी डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए और चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं आपसे जल्दी मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। See you soon.